कभी कभी हम कुछ ऐसी सब्ज़ी बनाना चाहते हैं, कुछ ग्रेवी वाली, कुछ रिच टाइप की सब्ज़ी बनाना चाहते हैं, बट हमारे पास उतना टाइम नहीं हो पाता है, तो हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है या हम उसको बना नहीं पाते। Hello everyone, welcome back to my channel once again. तो आज के इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ दो क्विक सी recipe and important kitchen tips. तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए और वीडियो कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए। इनकेस आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो पहली मेरी रेसिपी है क्विक palak paneer की। इसके लिए मैंने पैन लिया है, पैन में मैंने डाला है ऑयल और मैंने 1 टेबल स्पून यहाँ पर ऑयल डाला है। ऑयल जैसे ही गर्म हुआ मैंने जीरा और तेज़पत्ता उसमें डाल दिया। अब उसको अच्छे से हम एरोमेटिक होने देंगे, कुछ सेकंड्स के लिए हम उसको सौते करेंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ये बेसिक ग्रेवी। इसकी रेसिपी मैंने अपने मील प्रेप वीडियो में शेयर किया हुआ है, आप उसको ज़रूर चेकआउट करना, ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है। क्विक आप इसमें सब्ज़ी बना सकते हैं, कई तरीके से आप इस सब्ज़ी बना सकते हैं। उसके बाद इसको मैंने एक मिनट तक ही मैंने भूना है क्योंकि वो ऑलरेडी भूना हुआ मसाला है। उसके बाद मैंने इसमें पालक प्योरी ऐड करके पालक प्योरी को मैं 1 से 2 मिनट के लिए पका लूँगी क्योंकि पालक प्योरी भी हमारा पका हुआ है, ब्लांच किया हुआ है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पनीर। तो ये होममेड पनीर है, एकदम ज़्यादा फ्रेश है, तो मैं इसमें ज़्यादा स्पैचुला नहीं चलाऊँगी। बस इसको मैंने डालने के बाद थोड़ा सा इसको हिला लिया है और उसके बाद मैं इसको ढक कर लो फ्लेम में मैं इसको 1 से 2 मिनट तक पकाऊंगी और स्टीम में काफ़ी अच्छा पनीर पक जाता है और सारे मसालों का फ्लेवर भी आ जाता है और हमारा क्विक सा palak paneer बनकर रेडी है। अब इसके साथ हम बना लेंगे जीरा राइस। तो जीरा राइस बनाने के लिए मैंने एक डीप पैन लिया है। पैन के गर्म होते ही मैं उसमें ऑयल डालूंगी। आप इसमें घी भी डाल सकते हैं, टोटली अप टू you, आपको किसका टेस्ट अच्छा लगता है। मेरे यहाँ घी उतना पसंद नहीं करते हैं, इसलिए मैं ऑयल में ही बनाती हूँ ज़्यादातर। अब ऑयल के गर्म होते ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी जीरा और जो भी आपको पसंद है ना खड़े मसाले, वो इसमें आप ऐड कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर तेज़ पत्ता और 2 हरी इलायची मैं ऐड करूँगी और अच्छे से कुछ सेकंड्स के लिए इसको, ताकि अपना अरोमा ये ऑयल में छोड़ दे सारे मसाले, वो बस कुछ सेकंड्स के लिए इसको मैं सौते करूँगी। उसके बाद मैंने भिगाकर बासमती राइस रखा हुआ है। भिगाकर यूज़ करने से ना ज़्यादा अच्छा बनता है राइस, तुरंत तुरंत बनाने से ज़्यादा अच्छा बनता है। तो बस मैं इसमें राइस को ऐड कर दूँगी और राइस को ना इन सब मसालों के साथ अच्छे से मैं भूनूंगी ताकि मसालों का भी जो टेस्ट है ना वो राइस में अच्छे से आ जाए। उसके बाद मैंने पानी भी गर्म करने साइड में रख दिया है। मैंने अपने वीडियो में बहुत बार बताया है कि सब्जियों में ग्रेवी के लिए और राइस वगैरह बनाने के लिए आप उसमें गर्म पानी ही ऐड करें, तो इसमें क्या है ना उसका कुकिंग जो प्रोसेस है ना वो भी फास्ट होता है और ज़्यादा अच्छा उसका टेक्सचर आता है। तो बस मैंने पानी ऐड कर दिया। पानी को सूखने तक थोड़ा सा जो ऊपर ऊपर पानी दिख रहा है वो नीचे सूख जाए, एवापोरेट हो जाए, उतने देर तक हमें इसको खुले में पकाना है।
मीडियम फ्लेम पर, मीडियम टू हाई में भी रख सकते हैं, लेकिन मीडियम में ही पकाओ इसको, ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें से पानी काफ़ी सूख चुका है। उसके बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करके हमें इसको दम देना है और उसको दम देना है। वो स्टीम में काफ़ी अच्छे से पक जाता है और आप देख सकते हैं जीरा राइस भी बनकर तैयार है। अब जो दूसरी रेसिपी है वो आलू और सोयाबीन की सब्ज़ी की है। ये भी थोड़ा सा Time टेकिंग होता है, लेकिन इस तरीके से आप थोड़ा सा प्रिपरेशन करके रख लेंगे ना तो काफ़ी इजी हो जाता है। और अगेन आज मुझे अपने बेटे को स्कूल ड्रॉप करने के लिए जाना था और मुझे ये सब्ज़ी भी बनानी थी, तो ये जो प्रिपरेशन है ना वो काफ़ी हेल्पफुल था मेरे लिए। तो मैंने एक पैन में ऑयल लिया और सोयाबीन का जो चंक्स है उसको फ्राई करके उसको मैं एक साइड बॉईल करने के लिए रख दूँगी। कई लोग इसको बॉईल करके फिर फ्राई करते हैं, तो मैं भी वैसा भी करती हूँ और इस तरीके से भी करती हूँ। इस तरीके से मुझे ज़्यादा अच्छा टेस्टी लगता है सब्ज़ी। उसके बाद मैं वो जब तक सोयाबीन बॉईल हो रहा है तब तक मैं पैन में ऑयल ली, सरसों का तेल में ज़्यादा टेस्टी लगता है। ऑयल के गर्म होती मैंने जीरा और तेज़ पत्ता ऐड किया और उसको कुछ सेकंड्स के लिए सौते किया और मैंने बॉइल्ड यहाँ पर पटेटो ऐड कर दिया है। तो ये बेबी पटेटो है, इसको मैं दो भागों में डिवाइड करके इसको मैं बना रही हूँ। और थोड़ा सा मैंने इसमें ना हल्दी ऐड किया है। हल्दी ऐड करने से ना इसमें अच्छे से क्रस्ट आता है। तो अच्छे से हम भून लिए हैं, बहुत ज़्यादा हमको पकाना नहीं है। अगेन आलू जो है वो बॉइल्ड है। उसके बाद मैंने ग्रीन पीस, तो ग्रीन पीस भी फ्रोज़न है, हम घर में ही फ्रोज़न किया हुआ है। उसके बाद मैं इसमें सोया चंक्स अच्छे से बॉईल हो गया था तो उसको मैं अच्छे से धो के स्क्वीज़ करके फिर सोया चंक्स को भी ऐड करके सभी चीज़ों को ना मैं अच्छे से एक मिनट तक फ्राई कर लूँगी। और इसमें अपना जो base gravy जो मैंने पहले यूज़ किया था वही ग्रेवी इसमें फिर से मैं ऐड करूँगी और मसालों को और सोयाबीन सारी चीज़ों को अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। अब सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से भुन चुकी है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो मैंने गर्म पानी मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। तो ये ना आपके ऊपर है कि आपको सब्ज़ी में कितना ग्रेवी चाहिए, कम या ज़्यादा, ये आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो मुझे थोड़ा सा ग्रेवी वाली चाहिए थी तो मैंने थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसमें ऐड किया है। अब इसको हम ढक कर कम से कम 3 से 4 मिनट तक अच्छे से बॉईल होने देंगे। और 3 से 4 मिनट के बाद ये काफ़ी अच्छे से बॉईल हो चुका है और हमारी सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट बनकर रेडी है। तो ये भी एकदम क्विक सी सब्ज़ी बनती है।
तो कुछ किचन टिप्स है जो मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। ऐसे तो ये सब चीज़ सभी को पता है, लेकिन कुछ हम अलग अलग चीज़ एक्सपीरियंस करते हैं, उसको शेयर करें तो हमारा एक दूसरे से हमें नॉलेज मिलता रहता है। तो मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ करी पत्ते को स्टोर करने को लेकर मैंने काफ़ी मिस्टेक्स किए हैं इसके पहले, तो मैं आप लोग के साथ वही शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने बल्क में ना करी पत्ते मंगाए थे और आपको पता है अगर आप इंडिया के बाहर रहते तो ईज़िली आपको करी पत्ता आपको फ्रेश अवेलेबल नहीं होता है। तो आप इसको कैसे लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। इवन आप इसको ना 1 ईयर तक भी स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, ना ही इसका कलर ना ही इसका टेस्ट चेंज होता है। तो मैंने सबसे पहले करी पत्ते को काफ़ी अच्छे से धोया, 3-4 बार विनेगर वाटर डालकर, फिर मैंने सादे पानी से भी अच्छे से धोया। अब आप देख सकते हैं इसको मैंने थोड़ी देर के लिए ड्रेन करने के लिए रख दिया है। तो कुछ पत्ते तो मैं फ्रिज में स्टोर करूँगी कुछ टाइम के लिए यूज़ करने के लिए, और कुछ मैं और कैसे यूज़ करूँगी स्टोर करने के लिए, क्या मेथड यूज़ करूँगी वो मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो जैसे ही पानी ड्रेन हो जाएगा ना, आप उसको, आपके पास कोई भी साफ़ सूती का कपड़ा होगा, चादर बेडशीट टाइप, उसमें आप उसको फैलाकर ओवरनाइट के लिए छोड़ दें, ताकि उसमें से जो जितना भी मॉइस्चर है, पानी है ना, एटलीस्ट वो सारा सूख जाए। तो यहाँ पर स्टेम वाले करी पत्ते देख रहे हैं, इसको मैं अलग स्टोर करूँगी और जो बिना विदाउट स्टेम वाले हैं उसको मैं अलग स्टोर करूँगी, बट सारी चीज़ों को मैं फैलाकर छोड़ दूँगी। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा थिन इसमें लेयर करके आपको फैला देना है। और साथ के साथ मेरा बेटा भी यहाँ पर मुझे हेल्प करेगा, बोल रहा था मम्मा I want to do that, तो वो भी मेरे साथ इसको पूरा फैलाने में मेरी मदद कर रहा है। तो जो स्टेम वाले करी पत्ते हैं उसको आपको ओवरनाइट के बाद एक सूती के कपड़े में थोड़ा सा डैम जो क्लोथ है उसमें लपेट कर अच्छे से जिप लॉक बैग में स्टोर करके उसको रखना है। याद रहे कि आप ना जब उसको जिप लॉक बैग में स्टोर करें तो सारा जो उसका एयर है ना वो हमेशा रिलीज़ करें, जितने बार भी आप उसको खोलें। ऐसे में आपका करी पत्ता ज़्यादा दिन तक फ्रेश रहेगा। और जो सेकंड जो बिना स्टेम वाला है उसको आप 5 से 6 दिन तक, 3 से 4 दिन इनफ होता है, वो उसको छाँव में उसको सुखाएं। जब सारा उसका मॉइस्चर वो सूख जाएगा, वो अच्छे से करी पत्ता अच्छे से ड्राई हो जाएगा, फिर आप उसको एयर टाइट कंटेनर में भर कर आप उसको साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप इस तरीके स्टोर करेंगे ना, उसका कलर टेस्ट कुछ भी चेंज नहीं होता है।
अब दूसरा जो मेरा टिप्स है वो मटर को फ्रीज़ करने से लेकर है। अब देखिए, मटर फ्रीज़ तो हम सभी करते हैं घर में, हमको पता भी है कि उसका क्या मेथड होता है, बट जो मैंने जिस तरीके से मैंने ये अभी फ्रीज़ करना स्टार्ट किया है कुछ टाइम से, और इसका रिज़ल्ट कैसे आता है वो मैं आप लोग के साथ अपने एक्सपीरियंस के बेसिस में शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले आप मटर को छील कर उसको अच्छे से धो लें और साइड में मैंने यहाँ पर पानी गर्म होने के लिए भी रख दिया है। तो आप मटर को जब धोएं ना तो जितने भी उसमें ख़राब जो मटर दिख रहे होंगे ना वो आप उसमें से बिल्कुल हटा दें। ख़राब जो भी दिख रहे हैं ना, आपको लग रहा है कि ये अच्छा नहीं लग रहा है, तो उसको आप बिल्कुल हटा दें। मटर ना ख़राब नहीं होना चाहिए उसमें। अब देखिए मीनवाइल यहाँ पर पानी भी अच्छे से उबल गया है, तो उसमें मैंने 1 टेबल स्पून शक्कर और 1 टेबल स्पून मैंने वहाँ पर नमक ऐड किया है। अब हम जितने भी मटर हैं ना वो इसमें डाल देंगे। तो अब मैं बताती हूँ कि इसको आपको कैसे पता करना है। तो जब हम मटर डाले हैं ना तो सारे मटर तो अंदर अभी सिंक हो गए हैं, लेकिन धीरे धीरे आप देखेंगे कि सारे जो मटर हैं ना ऊपर उठना शुरू हो जाएगा, ऊपर तैरने लग जाएगा। तो हमें इसको उबालना नहीं है, गैस पानी उबला हुआ है, गैस का फ्लेम है एकदम सिम में ही है, लेकिन पानी हमारा बहुत ज़्यादा गर्म है। आप देखेंगे, ये देखिए, आप धीरे धीरे देखेंगे कि सारे जो मटर है ना ऊपर उठना शुरू हो जाएगा। जब सारे मटर लगेगा कि सारा मटर जो है ऊपर तैरना शुरू हो गया है, आप गैस बंद कर दें। गैस बंद करने के पहले आपको एकदम ठंडा पानी साइड में रेडी रखना है, कोई भी बड़े से बर्तन में। अगर आप एकदम थोड़े गर्म प्लेस में रहते हैं ना तो उसमें बहुत सारा आइस क्यूब डाल के ही यूज़ कीजिए, लेकिन मैं यहाँ पर रहती हूँ चाइना में, तो मैं जहाँ पर रहती हूँ ना यहाँ पर ऑलरेडी पानी इतना ज़्यादा ठंडा है कि बर्फ़ की अभी इसमें ज़रूरत ही नहीं है। तो मैंने टैप वाटर ही लिया है सिंपल, उसमें सारे मटर को निकाल कर मैं डाल दूँगी। और हमने गर्म पानी में ऐड किया तो नीचे से ऊपर आया था मटर, तो हमने गैस बंद कर दिया था। यहाँ पर सारे मटर ना नीचे बैठ जाएगा, नीचे सारे मटर जैसे ही बैठ जाएगा आप उसको पानी को छान लें। और छानने के बाद यहाँ पर भी आप देखेंगे कि थोड़ा बहुत आपको मटर थोड़े ख़राब से लगेंगे तो आप उसको बेशक निकाल दें। उसके बाद आप छान लें। छानने के बाद हमें क्या करना है, इसको सूती के कपड़े में बिछा कर यानी कि फैला कर हमें रखना है, ताकि इसमें से जो पानी है ना वो थोड़े से सूख जाए। तो 3 से 4 घंटे आप इसको ज़रूर फैला कर रखिए फ्रीज़ करने के पहले। आप इमीडिएटली इसको फ्रीज़ ना करें और फैलाकर 3-4 घंटे के बाद रखने के बाद आप इसको फ्रीज़ कर लें। तो आप इसको ज़िप लॉक बैग में अच्छे से फ्रीज़ कर लें। और अगेन इसमें से ना सारा जिप लॉक बैग में फ्रीज़ करते टाइम सारा उसका जो एयर है ना वो रिलीज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे मटर की शेल्फ लाइफ ज़्यादा रहती है। तो बस मैं इसको 3-4 घंटे के बाद इसको मैं फ्रीज़ कर लूँगी। और मैं फ्रीज़ की थी तो उसका क्लिप लेना भूल गई। फ्रेंड्स यही थी मेरी वीडियो। I hope ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। वीडियो अगर आप लोग को पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और कैसे लगी ये टिप्स, ये क्विक रेसिपी, आप मुझे ज़रूर अपना फीडबैक मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए। मिलती हूँ कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.